Hello everyone !! कैसे हो आप सब ? I hope आप सब भी बहुत अच्छी होंगे दोस्तों तो दोस्तों आज मैं आपके साथ ये वाला सिंपल वाला जो मेरा लुक है वो शेयर कर रही हूँ मैंने एक सिंपल सा हीयर स्टायल कैसे बनाया है करने अरे हैं अगर आपको ऐड़ाना सकते हो गरपर खुद बना सकते हैं मैंने से घर पर खुद बनाया है कैसे बनाया है आज मैं आपके साथ इस वीडि़ो में शेयर करें हूँ है कोई ताम जहामने हैं आपको जादा कुछ भीने चाहिए हर लेडीज के पास मेकप से रिलेटर हैर स्टाइल से रिलेटर कुछ लिमिटर चीज़ होती है और में लिमिटर चीजों में आप कैसे एक अच्छा सा इंडियन लुक तयार कर सकते हो आज मैं आपको अपने वीडियो में बताने वाली हूँ इस पूरा सिंपल लुक देखन चाहते हो यह साड़ी मैंने कैसे पहनी है कैसे कैरी कही है यह देखना चाहते हो इसका वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा मैं यहार सब्सक्राइब करके मैं अब ही हैयर स्टाइल की आप हिस सकते हैं menorah अगर हैर सिर्फ थोड़े सी पसंग आती है तरsem मेरे चापस्काइब कर लेनا Town थेर सारे लाइक करना और यह चांग शीयर करना उनमों के साथ यहने इसकी दिमांड है तो आप हुचे इस एक यह स्टायल को बनाया है जाकए यह स्टायल को बनाने के लिए मैंने यहां पर करी है मने के लिए सेंटर पार्टिंग, अगर आप इसे साओ-उच्छ पार्टिंग यह तो आपके लिए रात में शैंपू कर लीज़े चैंपू करने के बाद अपने बाल में साइथ मांग निकार लीज़े उसकी बाद तो थोड़ी दर बाद सेंटर पाइटिंग करती हैं तो बाल में बहुत अच्छा पाउंज रहता है मेदे आगे के बाल आप देख सकते हूँ थोड़े से छोटे हैं फिर भी मैं ये style बहुत अच्छे से बना सकते हूँ इसलिए मैं कहारी हूँ ये style सब भी लोगों के लिए है जिनके बाल बढ़े हैं ये चोटे कोई भी बना सकता है तो बस इसी सरह से मैंने एक एक layer ली है और इसे दूसरी layer के साथ मैं tag करती जा रही हूँ और पढ़ियासा एक style बन जाएगा ज़्यादा कुछ आपको करने की ज़रुवत नहीं है ये आप बहुत ही easy तरीके से कर सकते हैं और बस हमें इस तरीके से सारी layers है उनको ले रेना है और एक साथ टक कर दूँगी मैं पीछे की तरफ ये वाला जो style है बहुत ही बढ़िया लगता है और simple look देता है तो पस मैंने टिक टॉक से इसे इस तरी से टक कर दिया है सेम डिजाइन ही मैं इस साइब में भी करूंगी और इदर के बालो को भी मैंने इसी तरीके से लेकर ये design तयार बना ली है बालो में तो आप देख सकते हैं ये वाला जो style होता है इसमें आप मानमटी का अगर लगाना चाहो आप खिवल सिंदू लगाना चाहो दोनों ही ची सारे बालो को लेकर मैं एक जो मेरा बन है वो लगा लूँगी तो ये देखिया आप देख सकते हैं अगर आपके पास बन ने है तो आप रबर बन का इस्तमाल में मोटे रबर बन कर सकते हो मैंने यहां पर यह बन लिया है और इस बन को मैंने अपने बाल में अच्छे से ताकि जो बन का डिजाइन है वह बालों पर अच्छे से आ जाए अब मैं सारे बालों को पीछे करके इस बालों से आप कुछ भी डिजाइन में आ सकते हो मैं आपको एक सिंपल तरीका बता रही हूं बस यह देखिया आप इस तरह के इसे डिजाइन बन गया है बालों को टू पार्ट में डिवाइट कर लेना है आमें बहुत ही बढ़िया तरीके से बन जाता है आसानी से बन जाता है और अब मैं बस दोनों पार्टों से बढ़िया से एक सिंपल सी धीली-धीली सी चोटी कर लूँगी दोनों तरफ और यह एक सिंपल तरीका है आप जाओं यह देख और काटे से इसको टप कर दीजिए ताकि यह अच्छे से से सेट हो जाए और आपका बन खुले नहीं तो इस टांके से मैंने इसे इस तरीके से टप कर दिया है तो यह बहुत ही इजी वे में बन जाती है स्टाइल और बहुत ही जादा खुबसूरत लगती है सारे लंबे तरीके के आपको अगर और भी हैर स्टाइल देखना चाहते हो तो मेरे साथ कमें शक्षन में जरूर बताना सेम वही करके मैंने दूसरी तरफ से इसे राउंड कर दिया है और राउंड करके आपको बस यूपिन से इसे टक कर लेना है मेरे बाल थोड़े से कहीं कहीं छोटे है अगर आप इंडियन लुक चाहते हो तो यह वाला लुक एक पर जरूर ट्राई करना दोस्तों बहुत ईजी है बहुत ही खुबसूरत है तो आप देख सकते हो मेरा बंकर बंकर रेडी हो गया है और अब मैं क्या करूंगी अब जो मेरे आगे के मैंने बाल बनाया थे इसक सकते हो पीछे से बंकितना खुबसूरत लग रहा है और सिंपल तरीके से फटाफट से बन भी गया है आप चाहो तो इसमें कोई असेसरी उपार लिगा सकते हो और अब मैं लगाऊंगी मांग में चाहो तो सिंदूर के साथ मांग पीय का इस्तवाल भी कर सकते हो मांगरी कापी इसमें बहुत इच्छा लगता है और मैंने सिंपल साडी पहनी है इसलिए मेरे केवल सिंदोर लिए लिह लगाओंगी और इसके बार में लगाऊंगी इसके बाद में लगाऊंगी अपने आखों में थोड़ा सा काजल काजल मैंने के वहला आउटर-लाइन पर लगाया है इनर लाइन पर नहीं लगाया तो आए मैं रेडी हो गई हूँ अपने नए वाले लुक के साथ और दोस्तों यह लोग मेरा बिलकुल करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ और अपनी फैमिलिस के साथ तो आप से मिलूंगी एक नए ब्लॉग में नए वीडियो में किसी नए बड़ी आसी इंट्रेस्टिंग चीज़ के साथ तब तक मेरी तरफ से आप सभी को बाबाए